व्यूअर्स, आपके सामने मेरी एक वीडियो है जिसका ऑडियंस रिटेंशन आप देख सकते हैं कि चौंसठ परसेंट है। सबसे ऊपर ये वाली मेरी वीडियो है ऑडियंस रिटेंशन में, लेकिन इस वीडियो से और भी वीडियोस हैं जिनके व्यूज़ काफ़ी ज़्यादा हैं। फिर इस वीडियो में कौन सी ऐसी खास बात है कि इसकी ऑडियंस रिटेंशन सबसे ऊपर है, लोग इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, वीडियो को कंप्लीट देख रहे हैं। तो व्यूअर्स, जो न्यू यूट्यूबर होते हैं उनको इन चीज़ों का ज़्यादा पता नहीं चलता कि ये ऑडियंस रिटेंशन क्या है, वीडियो की इंगेजमेंट क्या है, तो इसलिए उनको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है YouTube पर ग्रो करने में। अगर वो इन बातों को समझ लेते हैं कि ऑडियंस रिटेंशन क्या होता है, उनकी ऑडियंस कौन सी है, उनकी ऑडियंस क्या चाहती है, अगर वो इस तरीके से काम करते हैं तो वो YouTube पर कम टाइम में बहुत जल्दी ग्रो कर जाते हैं। तो व्यूअर्स, आइए मैं आपको बताता हूं कि इस वीडियो में मैंने कौन सा ऐसा खास काम किया है जिसकी वजह से इस वीडियो पे ऑडियंस रिटेंशन काफ़ी ज़्यादा है, लोग इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं। अगर कोई इस वीडियो पर आता है तो वो इस वीडियो पर रुक जाता है, वीडियो को कंप्लीट देखकर जा रहा है, इस वजह से इस वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन काफ़ी ज़्यादा है। और इसके साथ साथ मैं आपको बताने वाला हूं कि इसी वीडियो से मैं और अपनी वीडियोस कैसे वायरल करा सकता हूं। तो आइए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो व्यूअर, सबसे पहले आपने अपना YT studio open कर लेना है। ये देखें जैसे मैंने ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे आपने नीचे एनालिटिक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे आपने क्लिक करना है कंटेंट पे। तो यहाँ पे आपने स्क्रॉल करना है, नीचे आना है। तो ये देखें अब आपको ऑप्शन मिल रहा है की मोमेंट्स फॉर ऑडियंस रिटेंशन, कि ये वाले जो वीडियोस हैं इनमें ऑडियंस रिटेंशन काफ़ी ज़्यादा है, वीडियो की इंगेजमेंट काफ़ी ज़्यादा है, लोग इन वीडियोस पे काफ़ी ज़्यादा ठहर रहे हैं, वीडियो को कंप्लीट देख रहे हैं, इसका मतलब ये होता है। तो जो सबसे ऊपर मेरी वीडियो है उसका ऑडियंस रिटेंशन है चौंसठ परसेंट। तो व्यूअर्स, अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और आपको मैं वीडियो दिखाता हूँ कि इसमें ऐसी कौन सी खास बात है कि लोग इस वीडियो को ज़्यादा देख रहे हैं। तो ये देखें मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो आपके सामने ये पेज आ जाता है। तो अब आपने ऊपर वीडियो पे क्लिक करना है। ये देखें आपके सामने वीडियो आ चुकी है। ये आपको वीडियो का ग्राफ भी दिखाई दे रहा है। अब मैं वीडियो को प्ले करता हूं और दिखाता हूं आपको कौन सी इसमें खास बात है। तो ये देखें, तो व्यूअर्स, इस वीडियो में सबसे पहले मैंने उस वीडियो के बारे में बताया है जिस पे सत्रह लाख व्यूज़ आए हैं, कि मेरी इस वीडियो पे सत्रह लाख व्यूज़ आए हैं और मैंने इस वीडियो से कितना कमाया है। तो व्यूअर, जो भी ये सुनता है वो वीडियो पे रुक जाता है कि सत्रह लाख के पीछे कितना पैसा मिलता है। तो व्यूअर्स, इससे क्या पता चलता है कि मैंने अपनी वीडियो का हुक अच्छा बनाया है कि लोग मेरी वीडियो पे अब रुक चुके हैं, वो देखना चाहते हैं कि इस वीडियो से कितना पैसा मिलता है। तो अब ये आपको पता चल चुका है कि इस वीडियो में कौन सी ऐसी खास बात थी कि लोग इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं। तो अब मैं आपको बताता हूं कि इसी वीडियो से मैं अपनी दूसरी वीडियोस को कैसे वायरल करा सकता हूं। तो व्यूअर्स, इसके लिए आपने आ जाना है, ऊपर स्क्रॉल करना है और ऊपर आपने वीडियो पे क्लिक कर देना है। तो ये देखिए आपके सामने वीडियो आ चुकी है कि अब इस वीडियो से हम अपनी दूसरी वीडियोस कैसे वायरल करा सकते हैं। तो अब मैं ये आपको बताने वाला हूं। तो व्यूअर्स, आपने स्क्रॉल करना है, नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है गो टू वीडियो एनालिटिक्स, आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है रीच वाले ऑप्शन पे। तो अब आपने पेज को स्क्रॉल करना है, नीचे आना है। तो व्यूअर्स नीचे नीचे अब यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है कंटेंट सजेस्टिंग this video. तो व्यूअर्स अब यहाँ से आपको आइडिया मिलेगा कि आप अपनी दूसरी वीडियोस को कैसे वायरल करा सकते हैं, उन पे व्यूज़ बढ़ा सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखें आपके सामने काफ़ी सारे वीडियो के टॉपिक्स हैं। मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, ये काफ़ी वीडियोस आ रही हैं। तो अब मैं किसी वीडियो पे क्लिक करता हूँ, ये देखें मैंने क्लिक किया, एक हज़ार व्यूज़ के कितने पैसे मिलते हैं। तो व्यूअर्स ये देखें आपके सामने वीडियो आ चुकी है। इसी वीडियो की वजह से मेरी ये वीडियो चल रही थी, मेरी इस वाली वीडियो पे व्यूज़ ज़्यादा आ रहे थे। मैं अब इसको बैक करता हूँ। तो अब यहाँ पे जो आपको वीडियोस के टॉपिक मिल रहे हैं, आपने क्या करना है, अगर आपने अपनी दूसरी वीडियोस को वायरल कराना है, आपने YouTube पर अगर जल्दी ग्रो करना है तो आपने क्या करना है, यहाँ से किसी भी टॉपिक पर आप वीडियो बनाएं। आपको यहाँ से 25-30 टॉपिक मिल रहे हैं तो आपने एक टॉपिक ले लेना है, उसी टॉपिक पे आपने वीडियो को बनाना है, क्योंकि इन टॉपिक की वजह से आपकी वीडियोस पे काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं, आपकी ये वाली वीडियो वायरल हो रही है। तो जो इनकी ऑडियंस है वो आपके चैनल पे कन्वर्ट होगी और आपका चैनल ग्रो करेगा। तो व्यूअर्स ये होता है तरीका वीडियोस बनाने का। हम क्या करते हैं कि कोई भी वीडियो आ जाए हम बनाते रहते हैं, हमें ये पता नहीं होता कि जो हमारी ऑडियंस है वो किन वीडियोस में इंटरेस्टेड है, वो कौन सी वीडियोस देखना चाहती है। तो व्यूअर्स अगर आपने यूट्यूब पर जल्दी ग्रो करना है तो आपने इन बातों को समझना है। ये जो दो पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं कि एक आपने क्या करना है, जिस वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन काफ़ी ज़्यादा हो तो आपने उस वीडियो को देखना है कि उस वीडियो में कौन सी ऐसी खास बात थी। मेरी इस वीडियो में ये खास बात थी कि मेरी वीडियो का हुक अच्छा था, मेरी वीडियो का स्टार्टिंग पॉइंट अच्छा था। तो मैंने क्या करना है, जो दूसरी वीडियोस बनानी है उनका मैंने हुक अच्छा बनाना है। स्टार्टिंग पॉइंट काफ़ी अच्छा होगा तो मेरी वीडियो पे काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, मेरी वीडियो की इंगेजमेंट काफ़ी ज़्यादा होगी। और जो मैंने आपको दूसरी बात बताई है वो क्या बताई है, इसी वीडियो से आपने जो है ना दूसरे टॉपिक्स निकालने हैं अपनी वीडियोस के। आपने जो दूसरी वीडियोस बनानी है वो यहाँ से ही आपने बनानी है, ये ना हो जो आपका दिल चाहे आप वही वीडियोस बना लें। तो फिर इस तरह आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है YouTube पर ग्रो करने में। अगर आप जल्दी ग्रो करना चाहते हैं तो यहाँ से आप टॉपिक्स निकालें, क्योंकि ये वही ऑडियंस है जो आपकी इस वीडियो पे है। अगर ये आपकी वीडियोस में इंटरेस्टेड हैं तो आपने इनको वही कंटेंट प्रोवाइड करना है जो इनको पसंद आए। तो व्यूअर्स इसी तरह ही आप अपनी वीडियोस वायरल करा सकते हैं। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।